Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमारा टॉपिक चल रहा है राजस्थान के प्रमुख मेले। तो हमने कुछ मेलों की बात कर ली थी, उसके बाद हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो ध्यान से सुनिए। रणथंभौर का गणेश मेला, रणथंभौर का गणेश मेला कहाँ का प्रसिद्ध है? सवाई माधोपुर जिले का, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि रणथंभौर दुर्ग जो है विश्व धरोहर सूची में शामिल है और रणथंभौर दुर्ग के भीतर ही बना हुआ है त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर, ठीक है। तो जो अरावली है और विंध्याचल पहाड़ियों के बीच में स्थित है रणथंभौर दुर्ग, तो इसी के बीच में ही मंदिर है त्रिनेत्र गणेश जी का। तो यहाँ पर मेला लगता है भाद्र शुक्ल चतुर्थी को। तो हम जानते हैं कि इसी दिन जो है गणेश चतुर्थी मनाई जाती है। तो यहाँ पर आपके देखिए एक क्वेश्चन जो है वह भी निकल कर आ रहा है कि गणेश चतुर्थी जो है वह ये त्योहार कब मनाया जाता है? तो यह त्योहार जो है भाद्र शुक्ल चतुर्थी को मनाया जाता है, ठीक है। और देश के कोने-कोने से यहाँ पर जो है दर्शनार्थी श्रद्धालु जो है यहाँ पर भगवान त्रिनेत्र गणेश जी के दर्शन करने के लिए आते हैं। कई जो है यहाँ मन्नतें मांगी जाती हैं जिससे कि भगवान त्रिनेत्र गणेश उनकी इच्छा पूरी कर सके। और ये जो गणेश मंदिर है त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर, तो इसे जो है बनवाया था हमीर देव चौहान ने, ठीक है, ध्यान रखेंगे। रणथंभौर के हमीर देव चौहान ने त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर बनवाया था। और इस मंदिर की एक खास बात ये भी है कि पूरी दुनिया में यह एक ऐसा मंदिर है जहां भगवान गणेश जी अपने पूरे परिवार के साथ, यानी कि उनकी दो जो पत्नियां हैं रिद्धि और सिद्धि, और उनके दो पुत्र शुभ और लाभ, तो इनके साथ विराजमान है, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान में रखें। तो देखिए, विवाह का पहला कार्ड गणेश जी को दिया जाता है। तो सभी इस बात को जानते हैं कि जब कोई शादी विवाह होता है तो वहां सबसे पहले कार्ड जो है किसको दिया जाता है? भगवान गणेश को दिया जाता है। यहीं से शुभ जो है माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, सीताबाड़ी का मेला। तो सीताबाड़ी का मेला बारां जिले की शाहबाद तहसील के केलवाड़ा गांव के निकट सीताबाड़ी में बैसाख पूर्णिमा से ज्येष्ठ अमावस्या तक यह मेला लगता है, ठीक है। तो सीताबाड़ी में मंदिर बना हुआ है सीता माता का, और साथ में लक्ष्मण जी को समर्पित मंदिर सीताबाड़ी में बना हुआ है। और यहीं पर बैसाख पूर्णिमा से लेकर ज्येष्ठ अमावस तक यहाँ पर मेला लगता है। कहते हैं कि भगवान राम और सीता जो हैं इनके जो पुत्र थे लव और कुश, तो इनका जन्म जो है इसी स्थान पर हुआ था। और इसमें कई कुंड भी हैं, जैसे कि तीन कुंड हैं, सीता कुंड, लक्ष्मण कुंड सूरज कुंड, इसके अलावा जो है वाल्मीकि जो कुंड है वह भी यहाँ पर बने हुए हैं। तो प्रसिद्ध सीताबाड़ी जो मेला है वो यहीं पर आयोजित किया जाता है इसी स्थान पर। और यहाँ पर भी कई लोग जो हैं यहाँ देखने के लिए पिकनिक के तौर पर इस स्थल को देखने के लिए आते भी हैं। नेक्स्ट जो मेला है चंद्रभागा मेला, यह मेला झालरापाटन में आयोजित किया जाता है। तो हर साल कार्तिक पूर्णिमा को जब अक्टूबर नवंबर का माह होता है तो उस बीच में ही चंद्रभागा नदी तट पर इस मेले का आयोजन किया जाता है। और राजस्थान के जो लोग हैं वो यहाँ पर आते हैं और इस पवित्र नदी में डुबकी भी लगाते हैं, ठीक है, कार्तिक पूर्णिमा को। तो चंद्रभागा मेला जो है राजस्थान की एक तरीके से परंपरा को दर्शाता है। यहाँ के लोक संगीत हर किसी को मंत्रमुग्ध कर देते हैं। तो लोग जो हैं मेले में आते हैं इस चीज़ों को देखने के लिए, खरीदारी करने के लिए। और कार्तिक माह के आखिरी दिन यहाँ पर विशाल पशु मेला जो है वह भी लगता है। आखिरी दिन में क्या लगता है? पशु मेला, मवेशी मेला जो है वह भी लगता है, जो पूरे भारत के हजारों तीर्थ यात्रियों को भी यहाँ आकर्षित करता है। तो यह जो मवेशी मेला होता है, पशु मेला होता है, यहाँ पर मालवी नस्ल के पशुओं के क्रय विक्रय के लिए यह मेला जो है बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। तो यह मेला जो है धार्मिक पहलुओं के साथ साथ व्यापार के लिए भी आयोजित किया जाता है, जहाँ पर भैंस, गाय, ऊंट और घोड़ा, बैल, ये सभी पशु जो हैं यहाँ पर लाए जाते हैं। और यहाँ तक कि दूर दूर के जो राज्य होते हैं, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश जैसे दूर एक इलाकों से यहाँ व्यापारी आते हैं और इन जानवरों के व्यापार में यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो चंद्रभागा मेला जो है चंद्रभागा नदी के तट पर कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। नेक्स्ट देखिए तिलवाड़ा का मेला। तिलवाड़ा का मेला तिलवाड़ा बाड़मेर में इस मेले का आयोजन किया जाता है। यह क्यों किया जाता है? मल्लीनाथ जी की स्मृति में इस मेले का आयोजन होता है और यह मेला चैत्र कृष्ण एकादशी से शुक्ल एकादशी तक भरता है, ठीक है। और इस मेले में भी पशुओं को लाया जाता है और यहाँ पर भी पशुओं की बिक्री खरीदारी होती है, ठीक है। ध्यान रखेंगे तिलवाड़ा का मेला कहाँ है? तिलवाड़ा बाड़मेर में है और मल्लीनाथ जी की स्मृति में यह मेला लगाया जाता है।
नेक्स्ट है कपिल मुनि का मेला। तो कपिल मुनि का मेला जो है कोलायत बीकानेर में लगता है। तो कोलायत क्या है? कोलायत जो है एक पवित्र झील भी है और यहाँ पर श्रद्धालु जो है वो बहुत बड़ी संख्या में आते हैं। जिस तरीके से हिंदुओं का महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल जो है अजमेर पुष्कर में है, उसी तरीके से कोलायत जो है यह एक पवित्र झील है जो कि बीकानेर से 40-50 किलोमीटर दूरी पर बनी हुई है और यहाँ पर तीर्थ स्थान कहलाता है ये और हर साल यहाँ दूर दूर से श्रद्धालु जो हैं, यहाँ मंदिर बना हुआ है, यहाँ दर्शन करने के लिए आते हैं। कपिल मुनि का यहाँ पर मेला भी कार्तिक पूर्णिमा में लगता है और यहाँ का जो इतिहास है वह सांख्य दर्शन के जो प्रणेता हैं कपिल मुनि, तो इनकी जो है व्याख्यान करता है ये स्थल। कपिल मुनि की यहाँ पर क्या है? तपोस्थली है, ये चीज ध्यान में रखें। तो कपिल मुनि जो हैं यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर जो है तप करने लग जाते हैं। संसार के चक्र से मुक्ति पाने के लिए वो यहाँ तपस्या करते हैं। यहीं पर मंदिर बना हुआ है, यहीं पर कुछ दूरी पर झील है, तो इस वजह से भक्त जो हैं यहाँ पर चले आते हैं। नेक्स्ट देखिए पर्वतसर का मेला। तो पर्वतसर का मेला जो है कहाँ पर लगता है? तो यह मेला जो है नागौर जिले में लगता है और वीर तेजाजी जो हैं इनकी स्मृति में यह मेला भरता है और कहते हैं कि एशिया का सबसे बड़ा जो पशु मेला है वह तेजाजी का पशु मेला है जो यहाँ पर लगता है। तो ये चीज भी आप ध्यान में रखें। भाद्रपद शुक्ल दशमी को यह मेला जो है इसका आयोजन किया जाता है और तेजाजी की स्मृति में यह किया जाता है और पशु मेला जो है यहाँ का प्रसिद्ध है, ठीक है। और यह भी कहा जाता है कि यहाँ का जो पशु मेला है यहाँ पर ऐसी मान्यता है कि रात्रि को तेजाजी जो हैं वो अपनी घोड़ी लीलड़ पर चढ़कर आते हैं और हर साल एक बार मेले में सभी प्राणियों को यहाँ दर्शन भी देते हैं। तो ऐसी जो है घटना जो है वो जो बुजुर्ग होते हैं वो बताते हैं। नेक्स्ट मेला है जाम्भोजी का मेला। जाम्भोजी का मेला मुकाम बीकानेर में लगता है और इस मेले का आयोजन फागुन कृष्ण अमावस्या और आश्विन कृष्ण अमावस्या को यह मेला लगता है। नेक्स्ट है रानी सती का मेला। तो रानी सती का मेला जो है झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट जो है वहां पर लगता है। दो बार ये मेला लगता है, एक बार माघ कृष्ण नवमी को और दूसरी बार भाद्रपद कृष्ण नवमी को। तो देखिए जहां रानी सती मंदिर जिस परिसर में है तो वहां पर कई और भी मंदिर बने हुए हैं, ठीक है। भगवान शिव का मंदिर है, भगवान गणेश जी का है, माता सीता और श्री राम जी जो हैं और उनके अलावा जो है हनुमान जी, उनके भी यहाँ पर जो है मंदिर बने हुए हैं पास में ही। तो राजस्थान के लोग हैं, उनका ये विश्वास है कि जो रानी सती जी हैं वो स्त्री शक्ति का प्रतीक यानी माँ दुर्गा का अवतार थी और उन्होंने जो है अपने पति के हत्यारों को मारकर बदला लिया और फिर अपने सती होने की जो इच्छा है उसे पूरा किया था। और ये भी कहा जाता है कि रानी सती जी को समर्पित झुंझुनू में जो इनका मंदिर बना हुआ है वो लगभग 400 साल पुराना है। तो मंदिर जो है वो सम्मान, ममता और स्त्री शक्ति का प्रतीक माना जाता है। तो देश भर के जो भक्त हैं वो रानी सती मंदिर में आते हैं और यहाँ पर दर्शन करते हैं। तो दो बार मेले का आयोजन होता है, माघ कृष्ण नवमी को और भाद्रपद नवमी को। नेक्स्ट है जीण माता का मेला। तो जीण माता के बारे में मैंने आपको स्टोरी जो है वो पहले बता दी है। यहाँ आपको ध्यान रखना है, सीकर जिले के रेवासा गांव में जीण माता का मंदिर है। यहाँ पर मेला लगता है और मेला दो बार लगता है और यह मेला जो है माता का मेला है, तो नवरात्रों में ही लगेगा, चैत्र और आश्विन की नवरात्रों को लगता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखें, जीण माता का मेला सीकर जिले में लगता है और दो बार लगता है, चैत्र नवरात्र को और आश्विन नवरात्र को। करणी माता का मेला, तो देखिए जीण माता की तरह करणी माता जो हैं इनके बारे में भी मैंने आपको बता दिया है जब देवियों के बारे में हमने पढ़ा था। तो करणी माता जो हैं देशनोक बीकानेर में इनका मंदिर बना हुआ है, चूहों की देवी के रूप में इन्हें जाना जाता है और इनका मेला भी दो बार लगता है, चैत्र और आश्विन की नवरात्रि को। तो मैंने ये चीज आपको पहले भी ध्यान दिलाई थी कि जो माता होती हैं उनका मेला तो आपको देखने को मिलेगा नवरात्रों के ही समय में। शीतला माता का मेला, शीतला माता का मेला चाकसू सील की डूंगरी पर जयपुर में मेला लगता है। चैत्र कृष्ण सप्तमी और अष्टमी को यहाँ पर मेला के आयोजन किया जाता है। इसे बैलगाड़ी मेला भी कहते हैं। तो इंपॉर्टेंट लाइन है, चैत्र कृष्ण सप्तमी अष्टमी को लगता है, बैलगाड़ी मेला भी कहते हैं और बच्चों की संरक्षिका और चेचक की देवी जो है शीतला माता को कहा जाता है। उसके बाद देखिए पर्यटन विभाग द्वारा आयोजित मेले, तो यहाँ पर आप लोगों को माह याद रखना है और जिला याद रखना है। ऊंट महोत्सव, तो ऊंट महोत्सव जो है वह बीकानेर का है और जनवरी माह में मेले का आयोजन किया जाता है।
उसके बाद है मरु महोत्सव, यह जैसलमेर का है। तो मरु जो है किसको कहा जाता है? जैसलमेर को ही कहा जाता है। तो मरु महोत्सव कहाँ का है? जैसलमेर का। और यह जनवरी फरवरी में ही इसका आयोजन होता है। हाथी महोत्सव, हाथी महोत्सव जयपुर का है और मार्च माह में, ठीक है। थार जो है, थार मरुस्थल कहाँ? जैसलमेर बाड़मेर साइड में ही है। तो बाड़मेर जिले में अप्रैल के माह में यहाँ पर मेले का आयोजन किया जाता है। तो पर्यटन विभाग द्वारा मेले का आयोजन जो है वह भी समय समय पर किया जाता है। तो यहाँ मेवाड़ महोत्सव जो है उदयपुर का है और यह अप्रैल माह में यहाँ पर मेवाड़ महोत्सव मनाया जाता है। ग्रीष्म महोत्सव, तो ये चीज आपको ध्यान में आ जानी चाहिए कि जब गर्मियां होती हैं, राजस्थान में बहुत भयंकर गर्मी पड़ती है, तो माउंट आबू में लोग जो हैं, पर्यटक जो हैं, यहाँ पर ही आते हैं, ठीक है। तो मई जून में यहाँ ग्रीष्म महोत्सव जो है पर्यटन विभाग द्वारा यहाँ मेले का आयोजन होता है। मारवाड़ महोत्सव जो कहाँ का है? जोधपुर का, और अक्टूबर माह में यहाँ पर मेले का आयोजन होता है। नेक्स्ट देखिए दशहरा मेला, तो यहाँ थोड़ा सा गलत हो गया था, यहाँ पर मैंने माह लिख दिया था, तो ध्यान दें कि कोटा जिले में दशहरा दशहरा महोत्सव जो है प्रसिद्ध है। और यदि भारत की बात करें तो भारत में दशहरा का मेला जो है वो मैसूर का प्रसिद्ध है, ठीक है, और राजस्थान में कोटा का प्रसिद्ध है। और यह किस माह में जो यह महोत्सव मनाया जाता है, तो अक्टूबर माह में ही ये जो महोत्सव है मनाया जाता है। उसके बाद है पुष्कर महोत्सव अजमेर में मनाया जाता है अक्टूबर नवंबर में। बागड़ महोत्सव, तो बागड़ क्षेत्र किसको कहते हैं? बांसवाड़ा डूंगरपुर को। तो बागड़ महोत्सव डूंगरपुर जिले में मनाया जाता है नवंबर के माह में। शेखावाटी महोत्सव, शेखावाटी में आते हैं सीकर, चूरू, झुंझुनू, तो यहाँ फरवरी माह में मेले का आयोजन होता है। कजली महोत्सव, तो कजली जो है कहाँ की है? बूंदी की, ठीक है। कजली तीज जो है कहाँ की है? बूंदी की। तो कजली महोत्सव जो है अगस्त माह में मनाया जाता है। वहीं तीज महोत्सव जो कि सावन में मनाया जाता है जयपुर जिले में, ठीक है, और यह अगस्त के माह में मनाया जाता है। डींग महोत्सव डींग जिले में यहाँ का प्रसिद्ध है और जन्माष्टमी के अवसर पर कृष्ण जन्माष्टमी को डींग महोत्सव मनाया जाता है। मीरा महोत्सव चित्तौड़ में अक्टूबर के महीने में मनाते हैं। गणगौर जो है वह महोत्सव जयपुर का प्रसिद्ध है और जो कि मार्च के महीने में मनाया जाता है।
मत्स्य महोत्सव, मत्स्य जिलों में आता है अलवर, ठीक है। तो अलवर ज़िले में मत्स्य महोत्सव जो है सितंबर से लेकर अक्टूबर माह तक मेला यहाँ लगता है। बैलून महोत्सव बाड़मेर ज़िले में अप्रैल में, श्री कृष्ण जन्माष्टमी कामा भरतपुर ज़िले में अगस्त के माह में। आभानेरी उत्सव जो है कहाँ का है? दौसा का है और दिसंबर के माह में यहाँ पर मेले के आयोजन होता है। बहुत से पर्यटक जो है यहाँ देखने को आते हैं। शरद महोत्सव और ग्रीष्म महोत्सव, शरद महोत्सव दोनों ही माउंट आबू में। और जब ग्रीष्म महोत्सव की बात आई तो हमने देखा कि ग्रीष्म महोत्सव जो है कब मनाया गया? मई जून में, गर्मियों के माह में। और शरद महोत्सव जो है माउंट आबू में ही दिसंबर के महीने में मनाया जाता है। तो देखिए, जो पर्यटन विभाग द्वारा जो प्रमुख मेले हैं तो उसमें से आप लोगों के लिए जो क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछा जाएगा वो कैसे पूछा जाएगा कि सीक्वेंस जो है वह भी पूछ सकता है कि भाई कौन सा महोत्सव जो है पहले आता है। तो इस तरीके से छह सात जो है लाइनें आपको दे दी जाएँ और पूछा जाए कि इसमें पहले कौन सा आता है, याद रखिएगा। तो ज़्यादातर तो यही पूछने वाले हैं कि कौन से ज़िले में वो महोत्सव जो है मनाया जाता है, चाहे वो मरु महोत्सव हो या मारवाड़ महोत्सव हो, ठीक है। सीक्वेंस थोड़ा आप लोग ध्यान में रखिएगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स, तो देखिए कई बच्चों को नहीं पता होगा कि उर्स जो है क्या होता है। जैसे अभी तक हम हिंदुओं के जो मेले पढ़ रहे थे तो उसी तरीके से मुस्लिमों के जो मेले होते हैं उनको कहा जाता है उर्स, ठीक है। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स जो है अजमेर में लगता है और जिसे विश्व का दूसरा मक्का कहा जाता है। तो अजमेर को विश्व का दूसरा मक्का भी कहा जाता है। तो एक जो मक्का है विश्व में वो कहाँ है? जो अरब है वहाँ पर है। और विश्व का दूसरा मक्का जो है भारत में अजमेर को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का यहाँ मेला लगता है। और यह जो उर्स है रजब माह की पहली से लेकर छठी तारीख तक लगता है। और यहाँ पर जो जायरीन हैं वो चादर चढ़ाते हैं। तो जायरीन कौन होते हैं? यानी जो भक्त होते हैं, जो इनमें विश्वास रखते हैं, तो वो यहाँ पर आकर चादर चढ़ाते हैं। मेन बात आपको ये याद रखनी है कि रजब माह की पहली से छठी तारीख तक उर्स लगता है, कहाँ? अजमेर में। उसके बाद देखिए तीन चार नाम और हैं। गालियाकोट का उर्स गालियाकोट डूंगरपुर में लगता है। गागरोन का उर्स गागरोन में ही लगता है, झालावाड़ में है गागरोन। मलिक शाह पीर का उर्स जालोर ज़िले में लगता है। तारकीन का उर्स नागौर ज़िले में लगता है। वहीं चोटीला पीर का उर्स पीर दूल्हे शाह दरगाह के नाम से पाली जिले में लगता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ आपको केवल ये जो तीन जो हैं, मलिक शाह पीर का उर्स जालोर में, तारकीन का उर्स नागौर में, चोटीला पीर का उर्स पाली जिले में, तो इन तीनों को याद रखना है। बाकी हम पहले भी पढ़ चुके हैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स जो है अजमेर में, तो ये हमें पता ही है कि मोहम्मद गौरी और जो पृथ्वीराज चौहान इनके समय में ये भारत आते हैं, अजमेर में ये रहते हैं। और गलियाकोट का उर्स गालियाकोट डूंगरपुर में, ठीक है, गागरोन का उर्स गागरोन झालावाड़ में। तो यहाँ पर मेले का जो टॉपिक है आपका कंप्लीट होता है और इसके बाद जो है हम राजस्थान के प्रमुख त्योहार उनके बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि त्योहार हो, मेले हो, उत्सव हो, यहाँ से प्रश्न तो आता ही है। पूछा यही जाता है कौन सा त्योहार जो है कब मनाया जाता है, कौन सा मेला जो है किस जिले में प्रमुख है और किस वजह से वो मेला मनाया जाता है। ठीक है, किसी न किसी कारण से मेले का आयोजन किया जाता है। तो यही प्रश्न जो है आपकी एग्जाम में आएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। Thank you.